हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं इलेक्ट्रिसिटी के कुछ फॉर्मूला बेस। कुछ हम फॉर्मूला डिस्कस करेंगे, आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने में बहुत ही आसानी मिलेगी। पेन कॉपी लेके बैठ जाइए, फॉर्मूला मैं यहाँ पे नोट करवा रहा हूँ, आप लोग नोट कर लीजिए। पहले बात करते हैं करंट। क्या है करंट? करंट का फॉर्मूला क्या होता है? Q upon T. Q upon T current का फॉर्मूला होता है। चार्ज, इसको क्या बोलते हैं? चार्ज बोलते हैं, इसको बोलते हैं टाइम। चार्ज अपॉन टाइम क्या होता है? करंट का फॉर्मूला होता है। अब बात करते हैं वोल्टेज। वोल्टेज क्या होता है? Work done upon charge. Voltage अगर हमको निकालना है तो किसी चार्ज पर कितना वर्क डन हो रहा है, हमारा वोल्टेज आ जाएगा। फॉर्मूला होता है डब्ल्यू अपॉन क्यू, वोल्टेज का फॉर्मूला। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस इलेक्ट्रिसिटी में हमने पढ़ा हुआ है फॉर्मूला, फिर भी अभी मैं बता देता हूँ। रेजिस्टेंस का फॉर्मूला होता है voltage upon current. V is equal to I, voltage upon current. Ohm's law, Ohm's भैया ने जो लॉ दिया था उसका फॉर्मूला होता है current into resistance, I into R. ये ओम्स लॉ का फॉर्मूला है। हम बात करते हैं resistance in series. Resistance in series का फॉर्मूला क्या होता है? रेजिस्टेंस इन सीरीज का फॉर्मूला होता है R one, R total is equal to R one plus R two plus R three. ये क्या होता है? रेजिस्टेंस इन सीरीज। ये सीरीज के बारे में बात कर रहे हैं। R total is equal to R one plus R two plus R three. Resistance in parallel, हमने सीरीज के बारे में बात की, अब पैरेलल के बारे में, बारे में हो जाएगा। One by R total is equal to one by R one plus one by R two plus one by R three. ये हमारा हो गया resistance in parallel. Quantization, quantization का होता है Q is equal to N E, number of electron into electronic charge. अगर हम करेंगे तो हमारा आ जाएगा Q। Q quantization, Q is equal to, अभी हमने बताया था चार्ज होता है, Q को चार्ज से डिनोट करते हैं।
आगे बढ़ते हैं और फॉर्मूला पे। हीट क्या होता है? हीट हमने बताया था, पहले हम पावर की बात करते हैं। पावर पावर क्या होता है? वोल्टेज इनटू करंट पावर होता है। Voltage into current, V into I क्या होता है? हमारा पावर होता है। अगर वोल्टेज को करंट से मल्टीप्लाई करोगे तो हमारा पावर निकल के आ जाएगा। अब सीरीज में बात करते हैं, पावर को अगर हम सीरीज में लेके चलेंगे तो क्या फॉर्मूला निकल के आएगा? करंट का square is equal to resistance क्या होता है? Series, power in series, current का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस, करंट का स्क्वायर रेजिस्टेंस, करंट का स्क्वायर इंटू रेजिस्टेंस। ये क्या है? पावर इन सीरीज है। P is equal to, P is equal to V I, नहीं, P is equal to I square R। क्या बोल रहा है? करंट का स्क्वायर इंटू आर। तो power in series is equal to I square into R. ये हो गया हमारा सीरीज का फॉर्मूला, पावर में सीरीज का फॉर्मूला। अब बात करते हैं पैरेलल में। पावर के पैरेलल का फॉर्मूला क्या होता है? वोल्टेज का स्क्वायर अपॉन रेजिस्टेंस, वोल्टेज का स्क्वायर अपॉन रेजिस्टेंस। ये हो गया हमारा इन पैरेलल में। तो क्या हो जाएगा? P is equal to voltage का स्क्वायर अपॉन रेजिस्टेंस आर। ये निकल के आ गया एक फॉर्मूला, किसमें? पैरेलल में। अब बात करते हैं रेजिस्टेंस का फॉर्मूला। ये हमारा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला is equal to होता है रॉ। हमने पढ़ा था रॉ को क्या कहते हैं? रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी को डिनोट करते हैं रॉ से। लेंथ बाई एरिया क्या होता है हमारा? रेजिस्टेंस। ये फॉर्मूला हो गया। अब मैंने छोड़ा था हीट। हीट आप कमेंट में करके बताओ, मैं हीट का फॉर्मूला लिख दे रहा हूँ, फिर भी आप कमेंट कर देना, कमेंट करके बताओ, ठीक है। हीट का फॉर्मूला आप सभी लोग कमेंट करके बताओ। तो I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। Thank you.